Hello guys, welcome back to my channel. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने exercise 7.7 के अपने सभी बचे हुए क्वेश्चंस। तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में exercise 7.7 के question 1 से लेके 5 तक अपने formulas, concept और इसके Proof, इन formulas के Proof भी अच्छे से डिस्कस कर लिए थे। तो आज 6 से लेके 11 तक question स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बार फॉर्मूला रिवाइज कर लेते हैं। फॉर्मूला नंबर 1 था integration of under root x square minus a square into d x. तो कैसे करेंगे इसकी integration? एक्स बाई टू, क्या करना है, सबसे पहले लिखना है एक्स बाई टू। देखो तीनों फॉर्मूला से आगे एक्स बाई टू है, उसके बाद under root x square minus a square जो है आपके पास सेम टू सेम अंदर रिपीट कर देना है। फिर उसके बाद आपके पास देखो यहाँ माइनस ए स्क्वायर है तो आपको लिखना है minus a square by two, ऐसे यहाँ प्लस ए स्क्वायर है तो plus a square by two, ऐसे यहाँ पे भी plus a square by two. अब जब हमारे पास exercise 7.4 हमने की थी तब मैंने आपको बताया था 1 upon under root x square minus a square, इसका फॉर्मूला क्या होता है, log x plus under root x square minus a square plus c. तो अब आपको साथ में वो वाला फॉर्मूला अटैच कर देना है। ऐसे ही 1 upon under root a square minus x square का फॉर्मूला क्या होता है, sine inverse x by a plus c. ऐसे ही 1 upon under root x square plus a square का फॉर्मूला क्या होता है, log x plus under root x square plus a square plus c. तो इस तरह से हमारे ये तीनों formulas हो गए। क्या हुआ, under root x square minus a square, क्या करना है, एक्स बाई टू अंदर रिपीट कर देना है, minus a square by two और फिर फॉर्मूला अपना लिख देना है। तो इस तरह से हमारे इस exercise में सिर्फ ये 3 formulas हैं। तो चलिए अब question करते हैं 6। तो question नंबर 6 के स्टेटमेंट है integration of under root x square plus four x minus five into d x. तो देख सकते हो जो हमारे पिछले 5 question थे उसी से सिमिलर सिमिलर स्टेटमेंट है, कुछ भी डिफरेंस तो नहीं है स्टेटमेंट में। पिछले question देखते हैं एक बार, मैं आपको NCERT से स्टेटमेंट दिखा देती हूँ। कुछ आपकी यही स्टेटमेंट थी 1 से लेके 5 तक के question में। देखो ध्यान से, 4 minus x square, 1 minus four x square, तो x square plus four x plus six, तो इस तरह की ही स्टेटमेंट थी। तो सिक्स question भी सेम टू सेम ऐसा ही है और सेम वही स्टेप्स आपको करने हैं। तो सबसे पहले करते हैं कंप्लीटिंग द स्क्वायर और उसके बाद अपना फॉर्मूला लगा देते हैं। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर करते हैं सबसे पहले। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर कैसे करते हैं, जो भी आपके साथ एक्स के साथ कोफिशिएंट, एक्स के साथ कोफिशिएंट क्या है 4, उसको क्या करो 2 से डिवाइड कर दो तो क्या बन जाएगा 2। फिर उसका क्या करो स्क्वायर कर दो, क्या करें 4 को 2 से डिवाइड करा, आंसर आया 2, उसका कर दो स्क्वायर। तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा 4 ही आएगा। तो उसको क्या करो ऐड कर दो एक बार और एक बार सब्ट्रैक्ट कर दो और लिख दिया हमने साथ में माइनस फाइव। कुछ नहीं करा, सिर्फ 4 को प्लस किया और 4 को माइनस किया। अब आपको क्या करना है, इन तीनों को एक साथ लेके चलो और इन दो को एक साथ। तो इन तीनों को अगर एक साथ जोड़ के देखो तो किसका फॉर्मूला बन जाएगा, एक्स प्लस टू का whole square, x square plus four plus four x, इस तरह का फॉर्मूला बन जाएगा। यहाँ क्या आएगा माइनस नाइन, तो माइनस नाइन को लिख सकते हैं माइनस थ्री का होल स्क्वायर, तो ये लिख सकते हैं। बन गया हमारा फॉर्मूला। कौन सा फॉर्मूला बना, integration of under root X square minus a square, ये वाला फॉर्मूला बन गया। यहाँ पे एक्स की जगह हमारे पास क्या लीनियर फंक्शन है, एक्स प्लस टू, तो बस एक्स की जगह जहाँ पे भी एक्स लिखेंगे वहां पे एक्स प्लस टू लिख देंगे, ठीक है। इतना समझ आ गया, under root x square minus a square. और उसके बाद उसका derivative भी हम लेते हैं, जो भी अंदर लीनियर फंक्शन होता है एक्स प्लस टू का derivative तो वन ही होता है, तो under root x plus two का whole square minus three square. तो अब क्या फॉर्मूला बन गया, x plus two by two, formula क्या होता है एक्स अपॉन टू, तो एक्स बाई टू का formula x plus two by two under root, ये वाला सेम टू सेम अंदर वाला रिपीट करते हैं, तो चाहो तो आप डायरेक्ट इसे लिख दो, नहीं तो क्या करो इसे भी डायरेक्ट लिख सकते हो, क्योंकि ये हमारा इसी से तो आया है, इसे खोल के देखोगे यही बन जाएगा, तो आप सीधा इसे भी लिख सकते हो। फिर उसके बाद क्या होता है minus a square by two, तो एक स्क्वायर की जगह क्या आएगा थ्री का स्क्वायर, एक ही जगह क्या है हमारे पास थ्री, तो थ्री का square by two log x, x की जगह क्या है x plus two plus under root x square plus four x minus five. कैसे आया, लॉग के अंदर वही वाला एक्स प्लस टू के बाद हम यही वाला रिपीट करते हैं जो भी अंदर होता है। यहाँ पे एक बार फॉर्मूला देख लो वीडियो पीछे करके, तो यही वाला फॉर्मूला रिवाइज लिखते हैं यहाँ पे हम, तो यही वाला इसकी जगह मैंने ये लिख दिया प्लस सी। आगे सिक्स question का आंसर बिल्कुल सिंपल सा question था, सिर्फ आपको कंप्लीटिंग द स्क्वायर करनी थी और आपका question सॉल्व हो गया। अब करते हैं seventh question, integration of under root one plus three x minus x square into d x. तो इसके integration कैसे करेंगे, सबसे पहले तो आपको पता है आपका x square completing the square के लिए आपके पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, जैसे हमारे लास्ट question में था एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन था ना हमारे पास, तो ऐसे ही अब हम यहाँ पे कंप्लीटिंग द स्क्वायर हमें करना है, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है माइनस वन, तो माइनस को पहले क्या ले लेते हैं कॉमन ले लेते हैं, तो माइनस को कॉमन ले लिया तो क्या बना x square minus three x minus one into d x, ये बन गया। अब उसके बाद क्या करना है, कंप्लीटिंग द स्क्वायर करते हैं अपना, एक्स का कोफिशिएंट क्या है थ्री, तो थ्री को क्या कर दो टू से डिवाइड, तो टू से डिवाइड करा थ्री बाई टू बन गया, फिर इसका कर दो स्क्वायर, तो क्या बन गया plus nine by four minus nine by four, और माइनस वन तो पहले से ही था। अब माइनस बाहर है, याद रखना अंडर रूट से बाहर नहीं है, माइनस सिर्फ ऐसे ही बाहर है क्योंकि इसके अंदर तो ये कॉम्प्लेक्स नंबर है। अभी अभी आगे देखते हैं अंडर रूट, अब ये क्या बन गया, इस तीनों को लिखोगे क्या लिखोगे एक्स, ये साइन यहाँ माइनस है तो माइनस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर, यहाँ से देख लेते हैं हम किसका होल स्क्वायर बनेगा, थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। उसके बाद इन दोनों को सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा थर्टीन बाई फोर, सॉल्व करके देखो फोर एलसीएम लो, क्या बनेगा माइनस थर्टीन बाई फोर बनेगा, तो माइनस बाहर लिख दिया और under root thirteen by two का whole square, thirteen by four का हम लिख सकते हैं under root thirteen upon two का होल स्क्वायर, तो ये मैंने लिख दिया इंटू डी एक्स। अब क्या करना है, सबसे पहले अंदर माइनस को मल्टीप्लाई करो, तो अंदर माइनस को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या बनेगा under root thirteen by two का whole square minus x minus three by two का होल स्क्वायर, यही बनेगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये नेगेटिव हो जाएगा। अब फॉर्मूला क्या बना, integration of under root a square minus x square, x की जगह क्या है x minus three by two into d x, तो ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास। तो फॉर्मूला क्या बनता है x by two, x cap x की जगह ये पूरी टर्म है तो x minus three by two upon two under root जो भी यहाँ पे गिवन है सेम टू सेम रिपीट कर दो या फिर डायरेक्ट इसे लिख दो, कोई दिक्कत नहीं होगी, plus a square by two, तो ए स्क्वायर तो ये है, ठीक है, ए स्क्वायर तो ये पूरा है बाय टू, ए स्क्वायर ये पूरा by two sine inverse x by a, x की जगह क्या है? X minus three by two upon a, a की जगह क्या है? Under root thirteen by two plus c. हो गया question सॉल्व। इसी तरह से करना है आपको अपने question को सॉल्व, बिल्कुल सिंपल सा मेथड है। अब करते हैं question नंबर एट्थ, वही वाले सभी स्टेप्स लगाएंगे। क्या करना है, एक्स के साथ जो भी कोफिशिएंट है उसको डिवाइड करो टू से और फिर उसका स्क्वायर कर दो। तो मैंने कहा थ्री बाई टू, तो क्या करना है, थ्री बाई टू का स्क्वायर ऐड और थ्री बाई टू का स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देना है, यही करना था। अब इन तीनों को क्या लिख सकते हैं हम, x plus three by two का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ध्यान से देखो, x plus three by two का होल स्क्वायर और ये क्या है, माइनस थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। बिल्कुल सिंपल सा था question, कुछ भी नहीं है इसमें। Integration of under root x square minus a square, तो क्या बना एक्स बाई टू, तो एक्स की जगह क्या है ये पूरा, तो x plus three by two upon two under root this, ठीक है, minus a square, a square ये पूरा है upon two log x, x की जगह ये plus under root same to same repeat कर दो प्लस सी। हो गया question सॉल्व। थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी है तो नेक्स्ट स्टेप में कैलकुलेशन कर देना। अब करते हैं ninth question, integration of under root one plus x square upon nine into d x. तो इसके integration कैसे करेंगे? अब सबसे पहले देखो, क-, करना तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर ही है हमें, लेकिन हमें क्या करना होगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन बनाना होगा। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है, वन बाय नाइन है ना एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो वन बाय नाइन को ले लेते हैं कॉमन। तो वन बाय नाइन को मैंने ले लिया कॉमन। तो जैसे ही मैं वन बाय नाइन को कॉमन ले लेती हूँ तो अंदर क्या बचेगा, नाइन। यहाँ पे नाइन आ जाएगा ना, मल्टीप्लाई करके देखो तो यहाँ पे नाइन आ जाएगा क्योंकि यहाँ अपॉन में नाइन नहीं था, तो ऊपर आ गया नाइन कॉमन लेके, plus x square into d x. तो क्या बन जाएगा, one upon nine, one upon nine under root से बाहर आ सकते हैं, क्या बन जाएगा वन बाय थ्री। तो integration ऑफ अंडर रूट क्या बचेगा, three square plus x square into d x. तो क्या है वन बाय थ्री। अब इसमें तो सिर्फ फॉर्मूला लगाना है, under root a square plus x square, क्या बनेगा x by two under root x square plus a square plus a square by two log x plus under root this plus c. अब इसी question को करने का एक और मेथड भी होता है आपके पास, वो कैसे करते हैं हम, आप इसको क्या कर सकते हो, डायरेक्ट लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो मैं बताती हूँ, अंडर रूट वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस एक्स बाई थ्री का होल स्क्वायर। तो इस तरह से आप लिख सकते हो और आप इसका फॉर्मूला लगा सकते हो। अब यहाँ पे जो आप एक्स की जगह यूज करोगे वो क्या यूज करोगे, एक्स बाई थ्री, ठीक है। यहाँ जैसे एक्स आ रहा है ना तो एक्स की जगह आप क्या लिखोगे, साथ में एक्स बाई थ्री। और उसके बाद आपको एक चेंज और करना पड़ेगा, क्या चेंज है वो, आपको क्या करना है, देखो अंदर जो भी हमारे पास लीनियर फंक्शन होता है उसके derivative से हम अपने फंक्शन को डिवाइड करते हैं, मतलब आंसर को डिवाइड कर देते हैं। तो अब आप ध्यान से देखो, यहाँ पे आपका derivative क्या है, जो भी आपका सॉरी लीनियर फंक्शन क्या है यहाँ पे एक्स है, तो एक्स का derivative तो क्या होता है वन, तो वन से हम डिवाइड करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आपको यहाँ पे क्या करना होगा, दोबारा से वन बाई थ्री से डिवाइड जरूर करना होगा। तो आपकी मर्जी है, आप किसी भी मेथड से सॉल्व कर सकते हो। तो वैसे तो ज़्यादा इजी ये वाला मेथड है, आप हर बार क्या करा करो, अपना जो भी एक्स के स्क्वायर के साथ कोफिशिएंट है उसे कॉमन ले लो और उसके बाद अपने question को सॉल्व कर लो। अब करते हैं question नंबर टेंथ और इलेवेंथ।
Choose the correct answer in exercise ten है टू इलेवन। तो टेन और इलेवन में आपको करेक्ट आंसर चूज करना है। Integration of under root one plus x का होल स्क्वायर, तो इसे कैसे करोगे, होल स्क्वायर नहीं है, सॉरी एक्स का स्क्वायर है, तो कैसे सॉल्व करोगे, सीधा फॉर्मूला लगाना है x by two under root one plus x का square plus a square by two log x plus under root x plus x square plus one plus c. तो सिर्फ फॉर्मूला था, कुछ भी दिक्कत नहीं है अगर आपको फॉर्मूला याद है तो। अब करते हैं eleventh question, integration of under root x square minus eight x plus seven into d x. तो इसके integration कैसे करेंगे, कंप्लीटिंग द स्क्वायर से। तो इसको टू से डिवाइड करो तो क्या बनेगा, फोर, तो प्लस सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन हो गया इतना। अब इन तीनों को एक साथ रखते हैं, किन तीनों को, x square minus eight x और प्लस सिक्सटीन, ठीक है, जो भी आप ऐड करो और बाकी दोनों टर्म्स उनको एक साथ रखो। तो इन तीनों को एक साथ रखो क्या बनेगा, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर। अब इन दोनों को सॉल्व करो, इन दोनों से क्या बनेगा, माइनस थ्री का होल स्क्वायर। इन दोनों को सॉल्व करो क्या आएगा, माइनस का नाइन, तो उसे लिख सकते हैं माइनस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। अब सिंपल फॉर्मूला लगाना है, x by two under root में same to same minus a square by two log x, x की जगह क्या है, x minus four plus under root में same to same plus c. तो इस तरह से हो जाएगा इतना सॉल्व। उसके बाद थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी, नहीं तो हमें पता है ये किससे आया हमारे पास, इससे आया, तो लिख दिए इसकी जगह सेम टू सेम और यहाँ पे भी सेम टू सेम। तो हो गया question सॉल्व। आंसर मार्क कर सकते हो अपने इन दोनों। तो मैं होप करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। और आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.